हेलो फैंट्स वेलकम टू राधा किजिन तड़का आज बनाएंगे रसमलाई केक इसके लिए मैंने तीन कप प्रिमिक्स को दो केक टीन के अंदर डाल कर इसे बेक कर लिया है यही साथ इंच का केक टीन है और केक बेक हो चुका है मैंने तीन लेयर में कट कर लिया है स्पोंच को और एक मैंने पाच इंच के केक टीन में केक को बेक किया था यहां मैंने दो कप क्रीम को वीप कर लिया है वीपिंग क्रीम को और थोड़ी से यहां मैंने लिए है रसमलाई से अच्छे से क्रस्ट कर लिया है और जो रसमलाई में दूद आता है एक पॉल में उसे डाल लिया है अब एक केक बनाना स्टार्ट करते हैं केक बोर्ड के उपर मैंने थोड़ी क्रीम लगा दी है और एक रखती है मैंने लेयर स्पोंज की क्रीम लगाना इसलिए ज़रूरी है ताकि केक हमारा बनने के बाद फिसली नहीं तब हम केक बनाती है तो थोड़ा इधर उधर फिसल जाता है इसके लिए पहले थोड़ी सी क्रीम लगा दे इसके लिए मैंने जो रस्मलाई में दूद आता है उससे केक स्पोंज को सोक किया है अभी क्रीम लगा दी है अभी इसके उपर रस्मलाई कट करकर रखी हुई थी इसे लगा देंगे ताकि अच्छा सा फ्लेवर आए जब केको कट करें तो बिल्कुल रस्मलाई खा रहे हैं ऐसी फिलिंग हो इसलिए मैं इसके उपर लगा रहे हूँ ये रस्मलाई चोटी चोटी टुकडों में तोड़कर अभी रख देंगे केक की दूसरी लेयर थोड़ा सा प्रेस करेंगे ताकि अच्छी तरह से सेट हो जाए इसके बाद मैं फिर से वही मैथड योज करूँगे इसके उपर लगा दूँगी दूद जो रस्मलाई का दूद है उसे लगा देंगे अच्छी तरह से सोग कर देंगे हम स्पोंज को अब इसके उपर लगा देंगे क्रीम बराबर कर लेंगे इसे पैले टाइफ की मदद से और इतना टेस्टी केक बनकर तयार हुआ था खाने में बहुत जादा यम्मी ऐसा लग रहा था जैसे रस्मलाई ही खा रहे हैं बहुती डिलिशेस केक बनकर तयार हुआ था और ये बनाया था मैंने मेरे बेटे के बर्थडे पर फिर से इसके उपर रस्मलाई के टुगड़े लगा देंगे इसके बाद फिर से इसके उपर एक लेयर और रखेंगे क्योंकि तीन लेयर में कट किया था मैंने केक स्पोंज क फिर से रस्मलाई के दूद से इसे सोक करेंगे और अब की बार हमें इसके उपर रस्मलाई नहीं लगानी है क्योंकि ये फाइनल लेयर है और इसके उपर लगाएंगे क्रीम अच्छी तरह से क्रीम लगाने के बाद इसे फैला लेंगे पैलेट नैफ की मदद से और फ्रेंट्स रेस्पी बहुत अच्छी है, बहुत यूजफुल होने वाली है आपके लिए तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर कर दे, चैनल पर पहली बार है तो सब्सक्राइब भी जरूर कर ले ये देखे, चारों तरफ से भी बराबर कर देंगे, क्रीम लगाकर ये हम क्रम कोटिंग करें हैं ताकि केक के उपर जो ये क्रम्स हैं ये निकलेना इसके लिए पहले क्रम कोटिंग करनी होती है extra cream को ऐसे नीचे लगा देंगे बिल्कुल बराबर करने की कोशिस करेंगे अभी इसके बाद हम फिर से इसके उपर लगाएंगे cream साइडों से अच्छी तरह से cream लगाने के लिए सबसे best तरीका यही है क्या पाइपीन बेक के अंदर क्रीम को भर ले और इस तरह से चारो तरफ अच्छे इस तरह से फैला दे बिल्कुल बराबर क्रीम लगती है और क्रीम भी थोड़ी वेस्ट होती है इससे क्योंकि इससे अच्छी तरह से चारो तरफ क्रीम लग जाती है पेलेट नाइफ लेंगे और इससे बराबर कर देंगे पहले चारों तरफ से बराबर करेंगे उसके बाद इसे उपर से करेंगे और यहां मैंने स्क्रेपर ले लिया है इसे गुमा देंगे चारों तरफ तो इससे अच्छा सा डिजाइन बनकर तयार हो जाता है इसमें कोम डिजाइन है पीछे से उसे भी कर सकते हैं जो आपको अच्छा लगे वो इसके उपर डिजाइन बना सकते हैं पलेट नैफ की मदद से हम उपर से भी बिल्कुल बराबर कर लेंगे केक को अच्छे सी फिनीसिंग देकर तयार कर लेंगे और यह केक हमारा तयार है अब यिसे रख देंगे फ्रीज के अंदर तब तक हम अपना दूसरा केक तयार करते हैं क्योंकि यह डबल स्टोरी केक बना रहे हैं यह पाच इंच केक टीन के अंदर मैंने बेक किया था इस पोंज को ऊपर से इसके एक लेयर कट करकर अलग कर और अभी इससे तीन लेयर कट करेंगे, देखे कितना स्पोंजी कितना जालीदार बनकर तयार हुआ है, तीन लेयर में कट कर लेंगे केक को, बहुती सॉफ्ट केक बनकर तयार हुआ है, इस केक को भी बनाना स्टार्ट करते हैं, इसके लिए मैंने केक स्पोंज रखती है, क्र दूद से सोक किया है क्योंकि पहले वाले केक को भी मैंने दूद से ही सोक किया था रसमलाई का जो दूद होता है उसी से सोक किया है और अभी इसके उपर क्रीम लगा दी है इसके बाद जो हमने रसमलाई तोड कर रखे थी वही डाल दी है अच्छे से फ्लेवर के लिए रस्मलाई डालने के बाद इसके उपर रखेंगे नेक्स्ट लेयर जो हमने केक स्पोंज की तीन लेयर कटकर करकी हुई थी वहीडा रख देंगे इसके बाद फिर से इसे रस्मलाई के दूद से सोक करेंगे उसके बाद फिर से क्रीम लगाएंगे और यही मैं तर्ड तीनों लेयर के साथ करेंगे और लाश्ट वाली लेयर के उपर हम रस्मलाई जो हमने क्रिस्ट करकर रखी हुई टी उसे नहीं लगाएंगे लाश्ट वाली लेयर के उपर सिर्फ हम क्रीम लगाएंगे पहले सोग करेंगे दूद से इसके बार इसके उपर क्रीम लगा देंगे और क्रम कोटिंग कर लेंगे क्रम कोटिंग कर चुकी हुम है ये देखिए अभी उसी केकी तरह हमें इसके उपर भी लगानी है क्रीम अच्छी तरह से चारों तरफ क्रीम लगा देंगे पाइप इन बैग में डाल ली थी मैंने क्रीम और काफी अच्छी फिनीसिंग आ जाती है इस तरह से जब आप क्रीम लगाएंगे तो जल्दी भी तयार हो जाता है कि इसके बाद इसे पैलेट नाइफ की मदद से इसे भी बराबर कर लेंगे फिनीसिंग दे देंगे फ्रेंच विर से याद दिला देती हूँ आपको अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सस्क्राइब नहीं किया है तो प्लीज सस्क्राइब कर ले और अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर करते स्क्राइबर की मदद से हम इसके उपर भी डिजाइन बना लेंगे सेम वही डिजाइन बनाया है जो मैंने पिसले वाले केक के उपर बनाया था और उपर से इसे पेलेट नाइफ की मदद से क्लीन कर लेंगे जितना हो सके आप इसे क्लीन कर ले जितनी ज़्यदा आप प्रक्टिस करेंगे उतनी ही ज़्यदा आपको फिनिसिंग अच्छे आएगी आपके केक के उपर और प्रक्टिस से ही होता है यह सारा काम जितने केक बनाएंगे आप उतना ही ज्यादा अच्छा केक बंदा चला जाएगा आपका फिनिसिंग हो चुके है उपर से और अभी इसे रखेंगे दूसरे केक के उपर फृरीज में रखा हुआ अच्छा केक भी निकाल लेंगे निकाल लिया है मैंने और यह जो दूसरा केक है यह रखेंगे पहले वाले केक बनाने के लिए मैंने पेपर की जो स्ट्रो आती है उसे काट लिया है बिलकुल केक के साइज का और इसे डाल देंगे इसे होगा ये कि आप इसके उपर दूसरा केक रखेंगे फिर भी ये केक इतर उदर फिसलेगा नहीं बिलकुल अच्छे से सेट होकर रहेगा और एक पैलेट नाइफ की मदद से केक के उठाएंगे और इसके उपर रख देंगे दूसरे पैलेट नाइफ के मदद ले लेंगे इसे रखने के लिए केक को मैंने सेट कर दिया है दूसरे केक के ऊपर और ये देखे कितना प्यारा लग रहा है और यहां मैंने स्टार नोजल का यूज किया है स्टार नोजल क वो piping bag के अंदर डाला है और इसके अंदर डाल दी है cream जो हमने बना कर रखी थी और सिर्फ आपको dot dot देने हैं और border बना लेना है इस तरह से border बनाना बहुत ही आसान है और बहुत ही प्यारा सा डिजाइन मन कर तयार हो जाता है सिर्फ आपको डोडोड देने हैं और कुछ भी नहीं करना है इसमें नीचे वाला बॉर्डर बना लिया है अभी मनाते हैं उपर का बिल्कुल सेम इसी तरह से इसी पैटर्न को यूज करते हुए हम बना लेंगे उपर वाला भी बॉर्डर और देखे कितना प्यारा लग रहा है केक की लूख ही अलग हो जाती है और यहां मैंने जो आइस क्रीम की कोन लिए है इसके अंदर डाल देंगे एक प्रीम और थोड़ी सी इसके बाहर की साइड में भी लगा देंगे अच्छी तरह से फ्लावर सा बनकर तयार हो जाता है और इसके उपर रखतेंगे केक के उपर अब इसे इफेक्ट देंगे जिसे केक की आइस क्रीम की स्कॉन से केक के उपर ये रसमलाई फ्लेवर बरस रहा है बिकर रहा है कुछ ऐसा से इसे अभी इसे नीचे की तरफ हम बनाते हुए नीचे चलेंगे ये फ्लावर ये देखी फ्लावर सारी बना कर तयार कर लिया है मैंने अभी इसे बिल्कुल रस्मलाई का कलर देने के लिए फ्लेवर देने के लिए इसके उपर मैं डालूंगी पिस्ता और जो ये रोज के पैटल्स होते ही ने बारिक कट कर लिया है पिसे ही डालना है और बहुत ही प्यारा सा केक बनकर तयार हो जाता है देखे लुक ही अलग हो जाती है जब हम इस तरह से डालते हैं ये देखे इस तरह से डाल देंगे अभी बिल्कुल लग रहा है रस्मलाई फ्लेवर का और कितना प्यारा केक बनकर तयार हुआ है यहां मैंने दो तिन रस्मलाई भी रखती है इसके उपर ताकि अच्छी से लगे कि हाँ यह रस्मलाई केक बनकर तयार हुआ है अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज लाइक जरूर कर दें और यहां मैंने थोड़ी सी गोल्डन स्प्रे डाल दी है इसके उपर बिल्कुल ओप्सनल है वीडियो पसंद आई है तो प्लीज लाइक कर दे चनल को सब्सक्राइब